राधे राधे एवरीवन। जब सोमवार के दिन अमावस्या तिथि आती है तो उसको सोमवती अमावस्या कहा जाता है और विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र, घर में सुख समृद्धि और धन वैभव की बढ़ोतरी के लिए सोमवती अमावस्या की पूजा करती हैं। आज मैं आपको सोमवती अमावस्या की कथा सुनाऊंगी। तो देखिए, कथा सुनने के लिए हम एक लोटा जल ले लेंगे, अपने हाथ में हम फूल ले लेंगे, फूल या चावल कुछ भी आप अपने हाथ में ले लीजिए क्योंकि खाली हाथ कथा नहीं सुनते हैं। फिर हम सोमवती अमावस्या की कथा शुरू करेंगे। तो चलिए अब मैं आपको सोमवती अमावस्या की कथा सुना देती हूँ। एक गांव में एक बूढ़ा पंडित रहता था। पंडित के सात बेटे और एक बेटी थी। एक दिन पंडित के घर में एक साधु महात्मा भिक्षा लेने के लिए आए। जैसे ही पंडित की बेटी भिक्षा देने गई, साधु ने भिक्षा लेने से मना कर दिया। जब पंडित के बेटे की बहू ने भिक्षा दी तो साधु ने बहुत आराम से भिक्षा ले ली। ये देखकर छोटी सी लड़की रोने लग गई कि मेरे हाथ से तो भिक्षा नहीं ली। जब वो अंदर आई तो पंडितानी ने पूछा कि तुम रो क्यों रही हो? तब उसने कहा कि साधु महात्मा ने मेरे हाथ से भिक्षा नहीं ली। अब पंडितानी तो भागी भागी साधु महात्मा के पास गई और बोली कि ऐसा क्या दोष हुआ है मेरी बेटी से कि आपने उसके हाथ से भिक्षा नहीं ली। साधु महात्मा ने कहा कि तुम्हारी बेटी से कोई दोष नहीं हुआ है, लेकिन उसके कर्म में सुहाग नहीं है, दुर्भाग है। जैसे ही उसकी शादी होगी उसके पति की मृत्यु हो जाएगी। अब पंडितानी ने कहा कि अगर आपको इतना सब कुछ पता है तो इसका उपाय भी पता होगा, कृपा करके आप मुझे वो उपाय बता दीजिए। साधु महात्मा ने कहा कि सात समुद्र पार शोभा धोबन रहती है। शोभा धोबन सोमवती अमावस्या करती है। अगर वो अपनी सोमवती अमावस्या का फल तुम्हारी बेटी को दे दे तो तुम्हारी बेटी के भी भाग में सुहाग हो जाएगा, इसके पति की उम्र बढ़ जाएगी। अब पंडितानी घर आई, सातों बेटों बहुओं को इकट्ठा किया और कहा कि कौन जाएगा शोभा धोबन के घर। अब सातों के सातों ने मना कर दिया। अब सबसे बड़े बेटा बहू ने सोचा कि किसी ना किसी को तो जाना पड़ेगा, हम नहीं जाएंगे तो माँ पिताजी जाएंगे, बुढ़ापे में सात समुद्र जाएंगे तो परेशान हो जाएंगे। ये सोचकर बड़े बेटे बहू ने कहा कि माँ पिताजी हम चले जाएंगे। अब पंडित पंडितानी के जो बड़े बेटे बहू थे वो चल दिए। चलते चलते एक जंगल में पहुंचे। जंगल में जाकर एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए बैठ गए। उस पेड़ पर सोन चिड़ी रहती थी और पेड़ के नीचे एक सांप रहता था। जैसे ही सोन चिड़ी दाना लाने के लिए जाती, सांप सोन चिड़ी के बच्चों को खा जाता था। अब वहां पर पंडित पंडिताइन के बेटा बहू बैठे हुए थे तो सांप बिल से बाहर नहीं निकला। और उस दिन जब सोन चिड़ी वापिस आई तो उसने अपने बच्चों को जिंदा देखा। जिंदा देखकर बहुत खुश हुई। जैसे ही वो अपने बच्चों को दाना खिलाने लगी, बच्चों ने कहा, माँ हमें नहीं, पहले उन मुसाफिरों को दाना खिलाओ जिनकी वजह से हमारी जान बची है। सोन चिड़ी नीचे आई, आकर पंडित पंडिताइन के बेटे बहू से कहा कि आप खाना खाओ। खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद सोन चिड़ी ने यहाँ आने का कारण पूछा। तब पंडित पंडिताइन के बेटा बहू ने अपनी सारी बात बताई। उन्होंने बताया कि सात समुद्र पार शोभा धोबन के घर हमें जाना है। सोन चिड़ी ने दोनों को अपनी पंखों पर बिठाया और सात समुद्र पार करा के शोभा धोबन के घर के पास छोड़ दिया। अब शोभा धोबन के घर में देखा तो शोभा धोबन के घर में पांच बेटा बहू थे। बहुओं में रोजाना लड़ाई होती थी कि काम कौन करेगा। कोई कहे मैं ज्यादा काम करती हूँ तो कोई कहे मैं ज्यादा काम करता हूँ।
अब जो पंडित पंडिताइन के बेटा बहू थे वो उसी गांव में रहने लग गए। सुबह सुबह उठकर चार बजे वो शोभा धोबन के घर जाएं, चुपचाप सारा काम करके वापिस आ जाएं। शोभा धोबन ने सोचा कि कौन से बेटे की बहू ऐसी भले घर की आ गई जो सारा काम कर देती है और किसी को बताती भी नहीं है। उसने सारी बहुओं से पूछा कि कौन काम करता है, लेकिन सभी ने मना कर दिया। अब शोभा धोबन ने सोचा कि मैं रात को छुप के बैठूंगी तब देखूंगी कौन काम करता है। शोभा धोबन छुप के बैठ गई। सुबह चार बजे पंडित पंडिताइन के बेटा बहू आकर काम करने लगे। शोभा धोबन ने उनके हाथ पकड़ लिए। शोभा धोबन ने कहा, तुम क्या हो, भूत हो, पिशाच हो, कौन हो जो मेरे घर में काम कर रहे हो? तब पंडित पंडिताइन के बेटा बहू ने कहा कि हम तो पंडित पंडिताइन के बेटा बहू हैं, हमारी ननद के भाग में सुहाग नहीं है, दुर्भाग है, और हमें किसी ने बताया है कि अगर तुम सोमवती अमावस्या का फल उसे दे दो तो उसके भाग में सुहाग आ जाएगा। शोभा धोबन ने कहा कि मैं पंडित होकर तुमने मेरे घर का काम किया, मेरे ऊपर तो बहुत बड़ा दोष चढ़ गया है, अब मुझे अपनी सोमवती अमावस्या का फल तो देना ही पड़ेगा। जाओ, जाकर अपनी बहन की धूमधाम से शादी करो, जिस दिन शादी होगी मुझे बुलावा भेज देना, मैं आ जाऊंगी। अब पंडित पंडिताइन के बेटा बहू वापिस अपनी नगरी अपने गांव चले गए। जाकर विवाह की तैयारी कर दी। जिस दिन विवाह था शोभा धोबन को संदेश भेज दिया। शोभा धोबन आने लगी। आते टाइम शोभा धोबन ने अपनी बहुओं से कहा कि जब तक मैं वापिस ना आ जाऊं घर का कूड़ा भी घर से बाहर नहीं जाना चाहिए। बहुएं बोली, ठीक है माँ जी। शोभा धोबन आई। जैसे ही पंडित के बेटी की शादी हुई, बेटी की शादी होते ही जवाई वहीं पर मर गया। मंडप में दूल्हे को मरते देखकर वहां पर हाहाकार मच गया। इतनी देर में शोभा धोबन आई और शोभा धोबन ने हाथ से छींटे लगाकर कहा कि मेरी सारी सोमवती अमावस्या का फल मैं पंडित की बेटी को देती हूँ। जैसे ही उसने ये कहा, पंडित का जवाई हरी हरी करके उठ गया। सभी को बहुत आश्चर्य हुआ और सभी ने सोमवती अमावस्या के जयकारे लगाने शुरू कर दिए। इधर जैसे ही शोभा धोबन ने अपनी सोमवती का सारा फल दे दिया, वैसे ही शोभा धोबन के घर पे उसके उसका पति, बेटे, जवाई सब एकदम मर गए। जैसे ही गांव वाले उसके पति और बेटे की लाश को ले जाने लगे, तब बहुओं ने कहा कि नहीं, हमारी माँ जी ने कहा था कि जब तक मैं ना आ जाऊं घर का कूड़ा भी नहीं जाना चाहिए, तो हम इन्हें जाने नहीं देंगे। बहुओं ने किसी को भी नहीं जाने दिया, सभी लाश घर पर पड़ी हुई थी। शोभा धोबन अपना सारा सोमवती अमावस्या का फल देकर वापस घर की तरफ चल दी। वो घर जा रही थी तो सोमवती अमावस्या पड़ी। उसने वहीं पर रास्ते में एक पीपल के पेड़ के नीचे एक सौ आठ कंकर ली और वहीं पर सोमवती अमावस्या की पूजा की और एक सौ आठ परिक्रमा की। जैसे ही शोभा धोबन ने सोमवती अमावस्या की परिक्रमा पूर्ण की, पूजा पूर्ण की, वैसे ही उसके पति, बेटे, जवाई सब हरी हरी करके उठ गए। शोभा धोबन घर में आई तो बहुओं ने सारी बात बताई और कहा कि पता नहीं कैसे सब अचानक जिंदा हो गए। तब शोभा धोबन ने कहा कि अचानक जिंदा नहीं हुए, दोबारा सोमवती अमावस्या आई, मैंने जैसे ही दोबारा सोमवती अमावस्या की वैसे ही सारे जिंदा हो गए। सोमवती अमावस्या की ऐसी महिमा सुनकर बहुओं ने भी सोमवती अमावस्या करना प्रारंभ कर दिया और नगर में ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी सुहागन महिलाएं सोमवती अमावस्या जरूर करें। भगवान इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना और सभी को अखंड सुहाग देना। ये थी सोमवती अमावस्या की कथा। अब हम एक गणेश जी की कथा जरूर सुनेंगे।
एक बार एक गांव में मेला लगा था, सब लोग मेला देखने जा रहे थे। तो एक छोटी सी लड़की ने कहा कि माँ मैं भी मेला देख के आऊंगी। उसकी माँ बोली, ना बेटा, मेले में बहुत ज्यादा भीड़ होगी, तू कहीं गिर पड़ जाएगी, चोट लग जाएगी। लड़की नहीं मानी, बोली माँ मैं तो जरूर जाऊंगी। तो उसकी माँ ने उसको दो लड्डू और एक घंटी पानी दे दिया, कहा एक लड्डू और पानी गणेश जी को खिलाना, बचा हुआ लड्डू और पानी तुम खा लेना। लड़की लड्डू लेके मेले में चली गई, जाकर गणेश जी की मूर्ति के सामने बैठ गई और बोली, हे गणेश जी, एक लड्डू और पानी तुम्हें, बचा हुआ लड्डू और पानी मुझे। अब सुबह से शाम हो गई, लड़की वहीं पर बैठी रही, सब लोग वापिस आ गए, लड़की वापिस नहीं आई। अब गणेश जी ने सोचा कि अगर मैंने लड्डू खा के पानी नहीं पिया तो ये यहाँ से नहीं जाएगी और ये दोष मेरे सिर लग जाएगा। गणेश जी एक छोटे से बच्चे का रूप लेकर आए और बोले कि ले तेरा लड्डू खाया, ले तेरा पानी पिया, अब मांग जो मांगना है। लड़की मन में सोचने लगी, क्या मांगू, खेत मांगू, खलिहान मांगू, घर मांगू, सुहाग मांगू, बैल मांगू, क्या मांगू। अब गणेश जी बोले, तुम घर चली जाओ, जो जो तुमने सोचा है वो सब हो जाएगा। लड़की घर आ गई। घर आई तो माँ ने कहा, बेटा इतनी देर कहाँ लगा दी। लड़की बोली कि माँ तुमने ही तो कहा था कि गणेश जी को लड्डू खिला के पानी पिला के आना, मैं तो गणेश जी को लड्डू खिला के और पानी पिला के आई हूँ। जैसे ही लड़की ने ये कहा, जो जो लड़की ने सोचा था वो सब कुछ हो गया। हे गणेश जी महाराज, जैसे आपने उन माँ बेटी की सुनी, जैसे उनके घर में धन के भंडार भरे, वैसे ही इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाना और सबके घर धन से भर देना। ये थी गणेश जी की कथा। इस तरह से हमारी सोमवती अमावस्या की कथा पूर्ण हो जाएगी। कथा सुनने के बाद जो हमने फूल अपने हाथ में लिया था वो फूल हम पीपल के पेड़ को समर्पित कर देंगे। तो इस तरह से हमारी सोमवती अमावस्या की कथा पूर्ण हो जाएगी। कथा सुनने के बाद फिर हम परिक्रमा करते हैं। तो हो सके तो 108 परिक्रमा करें, क्योंकि 108 परिक्रमा करने का बहुत अधिक महत्व होता है। लेकिन अगर आप किसी कारण से 108 परिक्रमा ना कर पाए तो 8 परिक्रमा आप जरूर जरूर करें। सोमवती अमावस्या की पूजा तभी पूर्ण होती है जब हम सोमवती अमावस्या के दिन शोभा धोबन की कहानी सुनते हैं। तो कहानी आप जरूर सुनिएगा। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल my Pacific wall को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।